नमस्ते आप सब जनाबों का कैसा हाल है मैं फिर से पेश हूँ आप सब के सामने जहां मैं लेके आई हूँ एक फिर से नया टॉपिक आज हम बात करेंगे इस विचारधारा पे कि कभी हम रैडी हो जाते हैं तैयार होने के बाद हमें कोई मिलता है यकीनन सब के घर में कोई ना कोई ऐसा इंसान होता है जिससे हम पूछते हैं हम कैसे लग रहे हैं ये मैं भी करती हूँ मैं पूछते हूँ अपनी मम्मी से मम्मी मैं कैसी लग रही हूँ और फिर मम्मी कहती है तू अच्छी लगती है और कई बर मम्मी ऐसे भी बोल देती है नहीं नहीं ये चेंज कर ऐसे चेंज कर तो हर कोई हमें एडवाइस देता है लेकिन मुझे एक दिन ऐसा फील हुआ कि मैं खुद भी तो जज कर सकती हूँ, मैं कैसी लग रही हूँ क्योंकि हमें मतलब मम्मी इस परस्पेक्टिव से देख रही है कि वो मुझे प्यार करती है तो फिर वो मुझे उस पैटर्न में देखेंगी, तो वो मुझे हमेशा ऐसे कहेंगी कि हाँ, तो हमेशा अच्छी लगती है लेकिन वही हम ये मेरे साथ और आप सभी के साथ ये वाला ये वाली जो ये वाला लौ है, वो सब आप लोगों के पर भी इंप्लिमेंट होता है कोई हमें कहता है कि बैल बॉटम मत पैनो, कोई हमें कहता है कि तुम्हें ऐसे न्यू लुक लेना चाहिए, हेर स्टाइल चेंज करना चाहिए लेकिन हर किसी के पास अपनी एक डिफ्रेंट सोच है, अपनी डिफ्रेंट एडिलोजी है, जो वो हम पे डालते हैं और वो सोचते हैं कि हम उन्हें पिच्चर परफेक्ट बनके दिखाया है बट आपको किसी से भी नहीं पूछना कि आप कैसे लगते हो, आपको खुद जज करना है कि आप खुद को अच्छे लगने चाहिए हो, that's all matters, बस आप खुद को अच्छे लगोगे तो दुनिया को आप आप अच्छे लगोगे और सबसे important चीज है कि जैसे ही आपने किसी से पूछा तो हर तरीके के लोग हैं, हर तरीके की सोच है वो even वो कुछ इस तरीके से भी नहीं बोलेंगे कि आपको बुरा लगे लेकिन कई बार ऐसी चीज होती है कि हमारा confidence हम खुद lose कर देते हैं जब हम किसी से पूछते हैं क्योंकि बाइचन साब किसी function में जा रहे हो और आपको कोई मिल गया और उसने का आज तो कितना पतला लग रहा है अब डूड आपका दो confidence low हो गया ना क्योंकि आपको ऐसा लग रहा है कि आप पतले लग रहे हो एकदम या फिर कोई कह देगा यह की tight कपड़े पहने हैं तो इसलिए आपको खुद judge करना है आपको खुद आपकी नजरों से focus करना है और clear out करना है कि क्या चीज आप पे best suit करती है और आप इसने अच्छे लग रहे हो या नहीं लग रहे हो उसके बाद जो भी आपको criticism मिलेगा वो आप जेल लोगे क्योंकि लोगों का criticism तो matter करता ही नहीं है सिर्फ हमें अपना acceptance चाहिए और वो acceptance तब मिलेगा जब आप खुद से ही पूछोगे आपको किसी से कभी कुछ पूछने की कोई requirement नहीं है Simple, thank you